आगे बढ़ते हैं दिली में पीएम नरेंद्र मोधी आज कोविन ग्लोबल कॉनक्लेव में अपनी बात को लेकर लोगों के सामने रखेंगे दोपहर तीन बजे पीएम मोधी कॉनक्लेव को वर्चुली संबोधित करेंगे दरसल वैक्सिनेशन के लिए बने आप कोविन को पचास देशों ने अपनी रुची दिखाई है अब भारत डिजिटल जनसेवा के तौर पर कोविन मंच को दूसरे देशों के लिए पेश करेगा तो ताकि दूसरे देश भी कोविड-19 ठीका करण अभ्यान को संचालित कर सके भारत कोविन आपको दूसरों दूसरे देशो के साथ मिलकर निशुल का शेयर करेगा कारिक्रम में केंद्रिय स्वात्समंत्री डॉक्टर हर्श्वर्धन भी शामिर होंगे तो प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी आज कोविन ग्लोबल कॉन्क्लेव में अपनी बात को लेकर लोगों के समक्ष रखेंगे दोपहर तीन बजे पीएम मोधी कॉन्क्लेव को वर्च्वली संबोधित करेंगे अधादे वैक्सिनेशन के लिए बने आप कोविन को अपनाने में 50 देशों ने अपनी रुची दिखाई है और अब भारत डिजिटल जनसेवा के तौद पर कोविन मंच को दूसरे देशों के लिए पेश कर करेगा